नमस्कार, मैं advocate_naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बहुत ही पॉपुलर लीगल वर्ड बेल यानी कि जमानत के बारे में। हम सभी जानते हैं कि जमानत का मतलब ये है कि पुलिस जब कभी हमें किसी नॉन बेलेबल ऑफेंस के लिए अरेस्ट करती है या करने वाली होती है तो हम कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल करके अपनी बेल करवाते हैं ताकि केस की ट्रायल चलने तक हमें जेल में ना रहना पड़े। लेकिन आज हम ये भी जानेंगे कि जमानत कुल कितने टाइप की होती है और इसके अलग-अलग टाइप्स के बारे में क्या प्रोविजंस हैं। video शुरू करने के पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस कर देवें ताकि लीगल टॉपिक्स पर इंटरेस्टिंग जानकारियों के वीडियोस के अपडेट्स आपको रेगुलर मिलते रहें। तो दोस्तों, जमानत बेसिकली चार टाइप्स की होती हैं, जिनमें से पहली है Regular Bail, दूसरी है Default Bail, तीसरी है Anticipatory Bail और चौथी है Interim Bail. अब हम एक एक करके शॉर्ट में समझने की कोशिश करते हैं। बेल का सबसे पहला टाइप यानी Regular Bail के बारे में प्रोविजंस crpc की section 437 और 439 में दिए हुए हैं। ये तो आप जानते ही हैं कि किसी भी मैटर में पुलिस जब किसी व्यक्ति को अरेस्ट करती है तो 24 घंटे के भीतर उसे निकटतम मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना जरूरी होता है। तो किसी व्यक्ति को अरेस्ट करने के बाद जब पहली बार उसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है, उसके बाद कभी भी Regular Bail के लिए एप्लीकेशन फाइल की जा सकती है। यहाँ पर यह इंपॉर्टेंट है कि अगर बेल एप्लीकेशन मजिस्ट्रेट के सामने पेश की जाती है तो section 437 लागू होगी और अगर एप्लीकेशन सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट में पेश की जानी है तो crpc की section 439 एप्लीकेबल होगी। तो शॉर्ट में कह सकते हैं कि जब किसी व्यक्ति की गिरफ्तारी के बाद मजिस्ट्रेट कोर्ट में crpc की section 437 के अंतर्गत एप्लीकेशन फाइल करके या सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट में crpc की section 439 के अंतर्गत एप्लीकेशन फाइल करके जमानत प्राप्त की जाती है तो उसे Regular Bail कहते हैं। ये बेल प्राय केस की ट्रायल चलने तक के लिए होती है। बेल के दूसरे टाइप में आता है Default Bail, जिसके बारे में प्रोविजंस crpc की section 167 में दिए गए हैं। दोस्तों, पुलिस किसी मैटर में एफआईआर होने के बाद में कितने टाइम में अपनी रिपोर्ट पेश करेगी, इसके बारे में कोई क्लियर प्रोविजन नहीं है, लेकिन crpc की section 167 में ये प्रोविजन जरूर किया गया है कि अगर पुलिस ने किसी व्यक्ति को अरेस्ट किया है और अपराध ऐसा है जिसमें 10 साल या ज़्यादा की सजा का प्रोविजन है, तो अगर अरेस्ट से 90 दिन तक पुलिस चार्जशीट फाइल नहीं करती तो ऐसे अरेस्ट किए हुए व्यक्ति को बेल पर छोड़े जाने का अधिकार मिल जाएगा।
इसी तरह यदि एफआईआर किसी ऐसे अपराध के बारे में है जिसके लिए 10 साल से कम की सजा का प्रोविजन है और किसी व्यक्ति को अरेस्ट किए हुए 60 दिन से ज़्यादा का टाइम हो चुका है और पुलिस चार्जशीट फाइल नहीं कर पाती, तो ऐसे अरेस्ट किए हुए व्यक्ति को भी बेल पर छोड़े जाने का अधिकार मिल जाता है। इसको Default Bail कहते हैं, क्योंकि ये माना जाता है कि अगर पुलिस एक निश्चित टाइम में चार्जशीट फाइल नहीं कर पाती तो अरेस्ट किए हुए व्यक्ति को एक लिमिट से ज़्यादा अरेस्ट नहीं रखा जा सकता है। ऐसी स्थिति में अरेस्ट किए हुए व्यक्ति को जमानत अधिकार पूर्वक मिलती है, मतलब कि जमानत की एप्लीकेशन फाइल किए जाने पर मजिस्ट्रेट का कोई डिस्क्रिप्शन नहीं होता, बल्कि उसको केवल ये देखना होता है कि अपराध किन धाराओं के अंतर्गत है और अरेस्ट किए हुए कितना टाइम हो चुका है। अगर 60 दिन या 90 दिन वाली कंडीशन फुलफिल होती है तो मजिस्ट्रेट को बेल ग्रांट करनी ही होगी। इस बेल के लिए ये ध्यान रखने लायक बात है कि अरेस्ट के 60 या 90 दिन बाद बेल अपने आप नहीं होती, बल्कि उसके लिए एप्लीकेशन फाइल करनी ज़रूरी होती है। अगर एप्लीकेशन फाइल करने के पहले चार्जशीट फाइल कर दी जाए तो फिर ऐसे अरेस्ट किया हुआ व्यक्ति Default Bail का अधिकारी नहीं रह जाएगा, उसे Regular Bail के लिए ही ट्राई करना पड़ेगा। बेल के तीसरे टाइप में आती है Anticipatory Bail. दोस्तों, इसके नाम से ही क्लियर हो जाता है कि अगर आपको किसी मैटर में अपनी गिरफ्तारी की आशंका है तो आप सेशन कोर्ट में या हाई कोर्ट में अपनी Anticipatory Bail के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसको अग्रिम जमानत भी कहते हैं, जिसके लिए प्रोविजन crpc की section 438 में किए गए हैं। काफ़ी लोग पूछते हैं कि इसके लिए एफआईआर होनी ज़रूरी है क्या? तो इस बारे में crpc में कुछ लिखा तो नहीं है, लेकिन जब तक एफआईआर नहीं होगी तब तक आशंका के लिए आधार कैसे होगा? इसलिए ये मानकर चलिए कि एफआईआर के बाद ही ये एप्लीकेशन फाइल करनी चाहिए, नहीं तो कोर्ट इसे प्री मैच्योर मानकर खारिज कर सकता है। Anticipatory Bail के लिए अप्लाई करते हैं तो कोर्ट को कुछ ज़रूरी पॉइंट्स पर सेटिस्फाई करना ज़रूरी है। जैसे सबसे पहले तो ये कि उस अपराध में आपकी कोई भूमिका नहीं है। दूसरा, कोई हेल्थ इश्यूज या एज फैक्टर भी हो सकता है कि उन परिस्थितियों में अगर आपको अरेस्ट किया जाता है तो आपको जान का खतरा हो जाएगा। सन 2018 के पहले किसी भी अपराध की एफआईआर होने पर Anticipatory Bail के लिए अप्लाई किया जा सकता था, लेकिन 2018 में इस सेक्शन के अमेंडमेंट करके रेप जैसे अपराधों को Anticipatory Bail के दायरे से बाहर कर दिया गया है। पहले उत्तर प्रदेश में section 438 एप्लीकेबल नहीं होती थी, यानी यूपी में Anticipatory Bail के लिए प्रोविजंस नहीं होते थे, लेकिन अब वहां पर भी यह सेक्शन अप्लाई होती है। हालांकि उत्तर प्रदेश के लिए कुछ स्टेट अमेंडमेंट जरूर किए गए हैं। दोस्तों, कुछ साल पहले Subhash Kashinath Mahajan versus state of Maharashtra के केस में S C S T act के बारे में anticipatory bail पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि S C S T act से जुड़े मामलों पर भी anticipatory bail के प्रोविजंस लागू होंगे, जिसके बाद देश में काफ़ी हंगामा हुआ। तो गवर्नमेंट को S C S T act में सेक्शन 18 ए जोड़नी पड़ी। इस सेक्शन को जोड़कर S C S T act पर anticipatory bail की एप्लीकेबिलिटी को खत्म कर दिया गया है, यानी अब S C S T act के अपराध में अग्रिम जमानत नहीं ली जा सकती। दोस्तों, anticipatory bail के बारे में हमने डिटेल्ड video भी चैनल पर पोस्ट किया हुआ है। इस video के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के जरिए आप वो video भी देख सकते हो। अब बात करते हैं बेल के चौथे और लास्ट टाइप के बारे में, जो है Interim Bail. जैसा कि इसके नाम से ही क्लियर है कि इसका नेचर अस्थायी टाइप का है। और भी इंटरेस्टिंग बात यह है कि Interim Bail के बारे में crpc में कोई प्रोविजन नहीं है। काफ़ी बार जब सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट में anticipatory bail के लिए अप्लाई की जाती है, जिस पर या तो कोर्ट हियरिंग नहीं कर पाता या फिर कोर्ट ऐसा कारण या गिरफ्तारी की आशंका का आधार पूछता है जिस पर एप्लीकेंट को कुछ टाइम की ज़रूरत हो, तो उस टाइम कोर्ट से रिक्वेस्ट की जा सकती है कि आगामी तारीख पेशी तक या निश्चित टाइम तक के लिए, जैसे दो सप्ताह या चार सप्ताह तक के लिए अरेस्ट को रोका जाए, तो कोर्ट को उचित लगने पर कोर्ट कुछ निश्चित टाइम तक के लिए बेल ग्रांट कर देता है। इसको ही Interim Bail कहते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है आप जमानत यानी बेल के चारों टाइप्स के बारे में समझ गए होंगे। इसके अलावा भी आपके कोई लीगल क्वेश्चन है या आप अपने किसी लीगल मैटर पर डिस्कस करने के लिए हमारे एक्सपर्ट से बात करना चाहते हैं, तो आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों पर कांटेक्ट करके कॉल बुक भी करवा सकते हैं। ऐसी ही इंटरेस्टिंग लीगल जानकारियों के रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमें हमारे Facebook और Instagram पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिए लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। अभी के लिए इतना ही, जल्द मिलते हैं अगले video में।